Hey guys, welcome back to my channel. Drama के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन को देखते हैं जिसका नाम सिन है, जो कि अपने बेबी से बोल रही होती है कि इस बार मॉम तुम्हें कुछ नहीं होने देगी। एक्चुअल में सिन सेकेंड टाइम प्रेग्नेंट थी और वो पहले अपने एक बच्चे को खो चुकी थी। जिसके बाद हम उसके हस्बैंड को देखते हैं जिसका नाम यान है, जो कि एक लड़की जियाओ को हॉस्पिटल लेकर जाता है। डॉक्टर यान से कहते हैं कि इसके लिए जल्दी से ब्लड का इंतजाम करो। वो सीधे अपनी वाइफ सिन के पास पहुंच जाता है और उसे ब्लड देने के लिए कहता है। सिन उसे कहती है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब है क्या, मैं प्रेग्नेंट हूँ। यान कहता है कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता और सीधे उसे हॉस्पिटल रूम में भेज देता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि जियाओ बिल्कुल ठीक ठाक है और वो सिन से कहती है कि तुम्हारा बेबी मेरे और यान के बीच में आ रहा है तो इसे क्या नहीं होगा। जैसे ही सिन होश में आती है वो यान से अपने बच्चे के बारे में पूछती है तो वो उसे कहता है कि डॉक्टर उसे बचा नहीं पाए। सिन कहती है कि तुम तो चाहते ही नहीं थे कि मेरा बच्चा इस दुनिया में आए क्योंकि तुम तो जियाओ से प्यार करते हो। यान कहता है कि तुम जियाओ को क्यों बीच में ला रही हो, तो वो बोलती है कि क्यों ना लाऊं, उसकी वजह से ही मैंने अपने बच्चे को खोया है। तभी वहाँ पर जियाओ व्हील चेयर पर आती है और अच्छे बनने का नाटक करने लगती है और यान से कहती है कि इसे कुछ मत कहो, और वो सिन से कहती है कि मेरी वजह से तुमने अपना बेबी खो दिया, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। सिन कहती है कि तुम ये नौटंकी बंद कर दो, लेकिन जियाओ तो बकवास किए ही जा रही थी तो सिन उसे गुस्से में पिलो उठाकर मार देती है, तो यान भी सिन को थप्पड़ मार देता है। जियाओ कहती है कि यान प्लीज़ उसे कुछ मत कहो, इसने अभी अपना बेबी खोया है। यान कहता है कि तुम इसकी फ़िक्र मत करो, तुम बस अपना ध्यान रखो। यान के वहाँ से जाते ही जियाओ अपना असली रंग दिखाने लगती है और सिन से कहती है कि हाँ मैंने ही तुम्हारे बेबी को मारा है, यहाँ तक कि पहले वाला मिसकैरेज भी मेरी वजह से ही हुआ था, लेकिन तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। सिन पूछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो वो कहती है कि जो भी मेरे और यान के बीच में आएगा मैं उसे साइड हटा दूंगी। सिन गुस्से में उसका गला दबाने लगती है, तभी वहाँ पर यान आता है और जियाओ को बचा लेता है और उसे वहाँ से ले जाता है। फिर सिन अपने डैड को कॉल करती है और कहती है कि मुझे घर आना है। उसके डैड कहते हैं कि जिसने तुम्हें रुलाया मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। इधर डॉक्टर बताता है कि गले के जो निशान है उन्हें हटाने के लिए सर्जरी करनी पड़ेगी। जियाओ बनते हुए यान से कहती है कि इसके लिए तुम सिन को ब्लेम मत करना, लेकिन यान गुस्से में सिन के पास आता है और कहता है कि आखिरकार तुमने अपना असली रंग दिखाई दिया, तुम कितनी बेकार लड़की हो। तो सिन कहती है कि तुम्हारी उस जियाओ से तो अच्छी ही हूँ और उसने मुझे खुद कहा कि तुमसे शादी करने के लिए ही उसने मेरे दोनों बच्चों को मार दिया। यान कहता है कि झूठ मत बोलो, किस तरह तुमने प्रेगनेंसी का Drama करके मुझसे शादी की थी मैं अच्छे से जानता हूँ। सिन कहती है कि तुम उसका असली चेहरा देखना ही नहीं चाहते ना। यान कहता है कि मैं उसके खिलाफ एक भी शब्द नहीं सुनूंगा। तो सिन कहती है कि तो फिर मुझे डिवोर्स दे दो। यान कहता है कि तुमने मुझसे शादी अपनी मर्ज़ी से की थी और अब डिवोर्स लेना चाहती हो, हर वक्त तुम्हारी मर्ज़ी नहीं चलेगी। फिर वो उसे खींचते हुए जियाओ के पास लाता है और उससे माफ़ी मांगने के लिए कहता है। सिन माफ़ी मांगने से साफ मना कर देती है। जियाओ बोलती है कि कोई बात नहीं, तुम बहुत ही दुखी हो, मुझे पता है तुमने अभी अपना बेबी खोया है। सिन गुस्से से कहती है कि तुम्हें यहाँ नहीं हेल में होना चाहिए। ये सुनकर यान को गुस्सा आ जाता है और वो उसका गला पकड़ लेता है। सिन कहती है कि जब से मैं प्रेग्नेंट थी तुम मुझे एक भी बार देखने तक नहीं आए, बस इस बेकार जियाओ के पीछे घूमते रहते हो। जियाओ खांसने की नौटंकी करने लगती है तो यान उसे देखने लगता है। तो सिन कहती है कि अच्छा होगा तुम मर जाओगी।
मुझे बड़ी खुशी होगी। तो यान गुस्से में उसके हाथ पर अपना पैर रख देता है और कहता है कि मेरे पेशेंस का टेस्ट मत लो। सिन भी सॉरी बोल देती है और वहाँ से जाते हुए सोच रही होती है कि अब मैं तुम्हारे पास वापस कभी नहीं आऊँगी। नेक्स्ट सीन में यान सिन को उसके रूम में देखने जाता है, लेकिन वो वहाँ पर नहीं होती तो वो नर्स से पूछता है। नर्स उससे पूछती है कि आप कौन हो? वो कहता है कि मैं उसका हस्बैंड हूँ। तो वो कहती है कि तुम कैसे हस्बैंड हो, तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारी वाइफ सिन मर गई है। यान तो शॉक्ड हो जाता है। वो कहता है कि वो कैसे मर सकती है, कहीं ये उसकी कोई ट्रिक तो नहीं। नर्स ये बोलकर चली जाती है कि मरे हुए लोग वापस नहीं आते। यान कहता है कि तुम मेरी परमिशन के बिना मर भी कैसे सकती हो। नेक्स्ट हम एक पार्टी का सीन देखते हैं जो कि गो ग्रुप के चेयरमैन ने अपना पचासवां जन्मदिन सेलिब्रेट करने के लिए रखी है, जहाँ पर सीन एक गुसाओ नाम के लड़के के साथ एंट्री करती है और वहाँ पर यान और जियाओ भी आते हैं। जियाओ कहती है कि वो ब्लैक ड्रेस वाली लड़की मुझे सीन जैसी लगी। यान कहता है कि वो तो मर चुकी है। दोनों अंदर आते हैं तो गुसाओ यान से कहता है कि तुम मेरे अंकल की बर्थडे पार्टी में ये किस mistress को लेकर आए हो। जियाओ कहती है कि मैं यान की फियांसी हूँ। गुशाओ कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारी वाइफ अभी रिसेंटली मरी है और तुमने इतनी जल्दी नया लवर भी ढूंढ लिया। तभी वहाँ पर सिन आ जाती है जिसे देखकर दोनों बहुत शॉक्ड होते हैं। जियाओ कहती है कि तुम मरी नहीं जिंदा हो। सिन कहती है कि लगता है कि मुझे जिंदा देखकर तुम खुश नहीं हो। जियाओ कहती है कि तुम गलत समझ रही हो, अगर तुम जिंदा थी तो तुम घर वापस क्यों नहीं आई, तुम्हें अपने हस्बैंड के साथ होना चाहिए ना, दूसरे आदमी के साथ क्या कर रही हो। सिन कहती है कि ये मेरा कोई नहीं है, पति तो दूर की बात। ये बोलकर वो गुस्साओ के साथ जाने लगती है। तभी यान उसका हाथ पकड़ लेता है। सिन कहती है कि तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, तो जियाओ कहती है कि ये तुम अपने हस्बैंड से दूसरे आदमी के सामने किस तरीके से बात कर रही हो। सिन हंसने लगती है और कहती है कि तुम्हारा Drama कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा, और वो वहाँ से चली जाती है। यान सोचता है कि बिना मेरी परमिशन के ये मर भी नहीं सकती है, तो इससे तो मेरे पास वापस आना ही होगा। जिसके बाद जियाओ सिन के पास जाती है और उसे कहती है कि बिना मैन के तुम रह नहीं सकती हो ना। सिन उसे एक चाटा लगा देती है, वो भी रिटर्न मारने वाली होती है, लेकिन सिन उसका हाथ पकड़ लेती है। तभी यान आता है तो जियाओ एक्टिंग करने लग जाती है और कहती है कि मैंने तुमसे तुम्हारा हस्बैंड नहीं चुराया, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। यान जियाओ को उठाता है तो वो कहती है कि देखो ना, मैं तो बस इससे माफ़ी मांगने आई थी, लेकिन इसने मुझे चाटा मार दिया। यान सिन से कहता है कि इससे माफ़ी मांगो। तभी वहाँ पर मिस्टर गो आ जाते हैं और कहता है कि मेरी पार्टी में मेरी ही फैमिली को परेशान करने की हिम्मत कैसे हो गई। यान पूछता है कि ये आपकी कौन है। मिस्टर गो कहते हैं कि तुम्हें ये जानने की ज़रूरत नहीं है, गेस्ट बनकर आए हो इसलिए अपनी हद में रहो। और वो सिन को पार्टी में स्टेज पर लेकर जाते हैं। सभी बातें बना रहे थे कि ये लड़की मिस्टर गो की ज़रूर mistress होगी। यान ये सब सुनकर सोच रहा होता है कि ये तो कुछ ज़्यादा ही गिर गई है, लेकिन एक्चुअल में तो मिस्टर गू सिन के डैड होते हैं, लेकिन ये बात किसी को पता नहीं होती। मिस्टर गू अनाउंसमेंट करते हैं कि सिन उनकी कंपनी की नई सीईओ होगी। जियाओ कहती है कि देखा तुमने, अमीर लोगों को फंसाकर कैसे उनकी प्रॉपर्टी हड़प रही है। यान को तो अंदर से बहुत गुस्सा आ रहा था। एक वेटर आकर सिन को पकड़ लेता है और वो यान से कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरा बच्चा मरा था, क्योंकि मैं उसके हॉस्पिटल का बिल टाइम पे नहीं भर पाया, अब मैं तुमसे तुम्हारी प्यारी वाइफ को छीन लूँगा। मिस्टर गू कहता है कि तुम जिससे नफरत करते हो उससे नुकसान पहुँचाओ ना, इसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है।
गुशाओ भी कहता है कि यान सिन से नहीं इस लड़की से प्यार करता है, इसलिए उसे छोड़ दो। लेकिन उस वेटर को बिल्कुल भी यकीन नहीं होता। यान उससे कहता है कि तुम्हें जो करना है वो करो इस लड़की के साथ, मैं इससे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। ये सुनकर सिन को तो बहुत हर्ट होता है, लेकिन वो वेटर सिन को हर्ट कर देता है। नेक्स्ट सीन में सभी हॉस्पिटल में होते हैं, जहाँ पर गुसाओ यान से कहता है कि अगर उसे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। जियाओ कहती है कि यान को क्यों ब्लेम कर रहे हो, मिस्टर गु को पता होना चाहिए था ना कि वो यान की वाइफ है। गुसाओ उससे कहता है कि तुम्हारी हैसियत नहीं है बीच में बोलने की, तो बेटर होगा तुम चुप ही रहो। तभी डॉक्टर आकर पूछता है कि पेशेंट का फैमिली मेम्बर कौन है। दोनों एक साथ बोलते हैं कि हम, लेकिन यान कहता है कि मैं उसका हस्बैंड हूँ। डॉक्टर बताता है कि आपकी वाइफ अब खतरे से बाहर है। दोनों उसे देखने जाते हैं। ये देखकर जियाओ को तो बहुत जलन हो रही होती है। यान सिन से पूछता है कि तुम कैसी हो, लेकिन सिन उसे कोई जवाब नहीं देती। गुशाओ सिन को पानी देता है। ये देखकर जियाओ कहती है कि लगता है गुसाओ तुम्हारा कुछ ज़्यादा ही ध्यान रखता है। सिन उससे कहती है कि तुम तो मेरे हस्बैंड के साथ एक बेड पर नाइट भी स्पेंड कर चुकी होगी ना। यान कहता है कि ये तुम्हारी तरह घटिया हरकतें नहीं करती टॉप तक पहुंचने के लिए। सिन कहती है कि मुझे अब तुम दोनों की शक्ल और नहीं देखना है, इसलिए मुझे डिवोर्स चाहिए। वैसे भी तुम तो जियाओ से प्यार करते हो ना, ज़रा सोचो लोग क्या बातें बनाएंगे। एक शादीशुदा आदमी जब किसी और लड़की को अपने साथ रखेगा। यान कहता है कि बहाने बनाना बंद करो, मुझे पता है कि तुम इस आदमी के साथ रहने के लिए मेरे साथ डिवोर्स लेना चाहती हो। गुस्सा सिन से कहता है कि तुम गुस्सा मत हो, ये आदमी तुम्हारा गुस्सा भी डिज़र्व नहीं करता। यान कहता है कि अगर तुम मर भी जाओगी तब भी मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं दूंगा, मरने के बाद भी तुम्हें मेरी ही फैमिली का हिस्सा बनकर रहना होगा। ये बोलकर वो जियाओ के साथ वहाँ से चले जाता है। नेक्स्ट सीन में सीन अपनी मेडिकल रिपोर्ट लेकर वहाँ से जा रही होती है। तभी वो जियाओ को एक डॉक्टर की बाहों में देख लेती है। ये देखकर सिन तो शॉक्ड हो जाती है कि जियाओ सिर्फ यान को धोखा दे रही है। जियाओ की नज़र भी सिन पर पड़ जाती है। सिन वहाँ से निकल जाती है। जियाओ उस डॉक्टर से कहती है कि अब वो जाकर यान को बता देगी, वो मुझे नहीं छोड़ेगा। वो कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं सब कुछ फिक्स कर दूंगा। जैसे ही सिन हॉस्पिटल से बाहर निकलती है उसे दो आदमी पकड़ लेते हैं, लेकिन यान देख लेता है और उन लोगों को पीट कर वो सिन को बचा लेता है। लेकिन इस सब हाथापाई में सिन को चोट लग जाती है तो वो उसे हॉस्पिटल लेकर आता है। तभी वहाँ पर यान की सिस्टर हुआ आती है, जो उसे बताती है कि जियाओ की तबीयत बिगड़ गई है और उसे ब्लड की ज़रूरत है। यान फिर से सिन को ब्लड देने के लिए कहता है तो सिन कहती है कि तुम्हें अभी भी उस जियाओ की पड़ी है, थोड़ी सी ब्लड की कमी से वो मर नहीं जाएगी। हुआ ज़बरदस्ती सिन को ले जाने लगती है, तभी गुस्सा आकर उसे छुड़वा लेता है और उसे अपने साथ डॉक्टर के पास लेकर आता है। सिन डॉक्टर को दिखाने चली जाती है और गुस्सा उसके लिए कुछ खाने के लिए लेने चला जाता है। डॉक्टर सिन को इंजेक्शन लगाने वाला होता है, लेकिन सिन उसे पहचान जाती है कि ये तो वही डॉक्टर है जो जियाओ के साथ था। सिन वहाँ से भागने लगती है तो डॉक्टर उसे रोक लेता है। सिन उसके हाथ में काट कर भागने लगती है, लेकिन डॉक्टर उसे फिर पकड़ लेता है। सिन उसे फिर मारकर वहाँ से भाग जाती है और भागते हुए वो गुस्साओ से टकराकर बेहोश हो जाती है। और ये सब यान भी देख लेता है और ये देखकर तो उसे बहुत जलन हो रही होती है। जिसके बाद सिन को जैसे ही होश आता है वो गुस्साओ को उस डॉक्टर के बारे में सब कुछ बता देती है और उसे उसके बारे में सब कुछ पता करने के लिए कहती है। गुस्साओ के वहाँ से जाते ही वहाँ पर यान आता है और उससे कहता है कि तुम ऐसे कैसे चैन की नींद सो सकती हो, तुम्हारी वजह से वो डॉक्टर जियाओ को मारने वाला था। सिन तो शॉक्ड होती है कि ये क्या बोल रहा है। तभी वहाँ पर जियाओ आ जाती है। यान उससे कहता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तो वो कहती है कि मुझे फ़िक्र हो रही थी कि कहीं तुम सिन को हर्ट ना कर दो।
मैं नहीं चाहती कि तुम दोनों का रिश्ता ख़राब हो। सिन उसे कहती है कि तुम बार बार झूठ बोलकर थकती नहीं हो, तुम कैसे इतना ड्रामा कर लेती हो। यान सिन से कहता है कि तुमने उस डॉक्टर को पैसे दिए थे ना जियाओ को मारने के लिए। सिन कहती है कि उस डॉक्टर ने कहा और तुमने मान लिया, जबकि जियाओ के कहने पर वो डॉक्टर मुझे मारने वाला था। ये सुनते ही जियाओ का ड्रामा चालू हो जाता है और वो कहती है कि डॉक्टर ने कहा है कि मेरे पास जीने के लिए बहुत ही कम टाइम बचा है। यान सिन को एक कॉन्ट्रैक्ट देकर उसे साइन करने के लिए कहता है, जिसमें लिखा होता है कि वो हर महीने दो बार जियाओ को ब्लड देगी। यान कहता है कि बदले में मैं तुम्हें सौ मिलियन पे करूँगा। सिन कहती है कि मर जाऊँगी लेकिन इसे ब्लड नहीं दूंगी। यान कहता है कि क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी, तो वो कहती है कि लगता है तुमने मुझे ब्लड बैंक समझ लिया है। जियाओ कहती है कि कोई बात नहीं, अगर सिन मुझे ब्लड नहीं देना चाहती तो मेरी ज़िंदगी शायद इतनी ही लिखी है। यान सिन को धमकी देते हुए कहता है कि मैं तुम्हें बर्बाद करके रख दूंगा। सिन कहती है कि देखते हैं कौन किसे बर्बाद करता है। नेक्स्ट सीन में हुआ जियाओ से कह रही होती है कि सिन की वजह से पहली बार भाई ने मुझे डांटा, मैं उससे बदला लेकर रहूँगी। जियाओ उसे आइडिया देती है कि क्यों ना तुम सिन के पास किसी आदमी को भेज दो। हुआ को उसका आइडिया पसंद आ जाता है और वो फ़ोन पर उस लड़के से बात कर रही होती है जिसको उसने सिन के पास भेजा है और उससे कहती है कि सिन को अच्छा मज़ा चखाना। लेकिन ये सब यान सुन लेता है और वो अपनी बहन से पूछता है कि सिन कहाँ है, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, चाहे तुम मेरी बहन ही क्यों ना हो। हुआ डर कर सब कुछ बता देती है। इधर वो लड़का सिन के साथ बदतमीज़ी कर रहा होता है। सिन को लगता है कि ज़रूर उसको यान नहीं भेजा होगा क्योंकि उसने जियाओ को ब्लड देने से मना कर दिया था। सिन बेहोश हो जाती है और वो बंदा सिन के क्लोज जाने लगता है। तभी यान वहाँ पर आ जाता है और सिन को बचाकर अपने घर में ले आता है। जैसे ही सिन को होश आता है वो कहती है कि तुम इतना कैसे गिर सकते हो जो अपनी बात मनवाने के लिए तुमने ये सब किया। यान कहता है कि तुमसे अपनी बात मनवाने के लिए मुझे ऐसी गिरी हुई हरकतें करने की ज़रूरत नहीं है। सिन कहती है कि झूठ मत बोलो। यान कहता है कि ब्लड डोनेशन के पेपर पर साइन कर दो। सिन कहती है कि कभी नहीं करूँगी। तो यान कहता है कि इस रूम से भी तुम बाहर कभी नहीं जा पाओगी। सिन कहती है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते और जाने लगती है। यान उसे रोकता है और कहता है कि तुम भूल गई, अभी हमारा डिवोर्स नहीं हुआ है, तुम अभी भी मेरी ही वाइफ हो। तो सिन कहती है कि तो फिर मुझे डिवोर्स दे दो, मैं एक सेकंड भी तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। यान कहता है कि हमारी फैमिली में डिवोर्स नहीं होता, इसलिए भूल जाओ। ये बोलकर वो वहाँ से चले जाता है। जिसके बाद सिन गुस्से में हुआ के पास आती है और उससे पूछती है कि मेरा ब्रेसलेट कहाँ है। यान कहता है कि मेरी बहन को क्या पता कि तुम्हारा ब्रेसलेट कहाँ है। सिन कहती है कि मैड ने बताया है कि हुआ ही मेरे रूम में गई थी। हुआ कहती है कि मैं तुम्हारे जेड ब्रेसलेट का क्या करूँगी। सिन कहती है कि तुम्हें कैसे पता कि वो जेड ब्रेसलेट है, मैंने तो तुम्हें नहीं बताया। यान हुआ से कहता है कि सच बताओ ब्रेसलेट कहाँ है। हुआ कहती है कि वो तो मैंने बेच दिया। सिन कहती है कि कैसी फैमिली है, सभी के सभी एक जैसे हैं। जिसके बाद जियाओ सिन के रूम में आती है और उसे कहती है कि तुम यहाँ पर क्यों रुकी हुई हो जब यान तुमसे प्यार ही नहीं करता। सिन कहती है कि तुम अपना बताओ ना, अगर वो तुमसे इतना ही प्यार करता है तो उसने अभी तक तुमसे शादी क्यों नहीं की।
जियाओ कहती है कि उसके दिल में सिर्फ मैं हूँ, तो सिन कहती है कि तुम उसकी mistress से ज़्यादा और कुछ भी नहीं हो। जियाओ कहती है कि अब तो तुम्हें मज़ा चखाना ही होगा और खुद से अपना हाथ काट कर यान को अंदर बुला लेती है। यान को लगता है कि ये सब सिन ने किया है तो उस पर गुस्सा करने लगता है और कहता है कि ये तुमने क्या किया, तो वो कहती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है। तभी जियाओ कहती है कि मुझे दर्द हो रहा है, तो यान उसे हुआ के साथ हॉस्पिटल भेज देता है और सिन को भी ज़बरदस्ती साथ चलने के लिए कहता है ताकि वो उसे ब्लड डोनेट कर सके। लेकिन सिन जाने से मना करती है और कहती है कि तुम्हें मुझ पर जरा भी भरोसा नहीं है ना, मैं कह रही हूँ कि मैंने नहीं किया है कुछ भी। यान कहता है कि हाँ मुझे नहीं है यकीन, और उसे ज़बरदस्ती हॉस्पिटल लाकर उसका ब्लड ले लेता है। जिसके बाद जियाओ सिन के पास आकर उसका दिया हुआ ब्लड उसे दिखाती है। सिन कहती है कि इसका मतलब कि तुम बीमार नहीं हो, तुम अब तक यान से झूठ बोलती आ रही हो। जियाओ कहती है कि हाँ मैंने यान को दो साल पहले झूठ बोला था कि मुझे ख़तरनाक बीमारी है और ऐसा मैंने इसीलिए किया था ताकि मैं उसकी ज़िंदगी में अपनी जगह बना सकूँ और तुम्हारे लिए नफ़रत पैदा कर सकूँ। ये सुनकर सिन रोने लगती है और कहती है कि तुम्हारी वजह से मैंने अपने दोनों बच्चों को खो दिया। सिन गुस्से में उसका गला दबाने लगती है, तभी वहाँ पर यान आ जाता है। सिन उससे कहती है कि मुझे डिवोर्स दे दो वरना मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। यान जियाओ को बचाने के लिए मान जाता है और फाइनली दोनों का डिवोर्स हो जाता है। यान कहता है कि डिवोर्स दे दिया है तो ये मत सोचना कि तुम्हें मुझसे छुटकारा मिल जाएगा। सिन उसे थप्पड़ मारते हुए कहती है कि अगर आज के बाद तुमने और तुम्हारी इस महबूबा ने मुझे परेशान किया तो मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ने वाली। ये बोलकर वो वहाँ से गुस्साओ के साथ चली जाती है और उससे पूछता है कि तुम ठीक तो हो ना, तो सिन कहती है कि हाँ भाई। एक्चुअल में गुस्सा उसका कज़िन ब्रदर है। नेक्स्ट सीन में एक नेकलेस पर बोली लगाई जा रही होती है। जियाओ को वो नेकलेस बहुत पसंद आता है तो यान कहता है कि मैं तुम्हारे लिए वो नेकलेस खरीद देता हूँ, लेकिन सिन के कहने पर गुस्सा ज़्यादा बोली लगाकर वो हार खरीद लेता है। जियाओ तो बस देखती रह जाती है। जैसे ही नीलामी ख़त्म होती है यान सिन के पास आता है। गुस्सा उसे हटा देता है। यान उसे कहता है कि तुम कितनी बेशरम हो, गुस्साओ के साथ तुम ऐसे कैसे रह सकती हो। सिन कहती है कि मैं किसी के साथ कैसे भी रहूँ, ये बताने वाले अब तुम कौन होते हो, भूल गए क्या कि हमारा डिवोर्स हो चुका है। तभी जियाओ कहती है कि डिवोर्स हो गया तो क्या हुआ, ये तुम्हारा कभी पति था तो तुम्हें इसे तमीज़ से बात करना चाहिए। सिन उसे चाटा लगा देती है और उसे कहती है कि इसे तुम ही रखो, ये रिस्पेक्ट से बात करने के लायक नहीं है। यान कहता है कि ये तुम कैसे जाहिलों की तरह बात कर रही हो। गुसाओ यान से कहता है कि जाहिल तो तुम हो, तुम्हें बात करने की तमीज़ नहीं है और ना ही कोई मॉरल वैल्यूज़। सिन कहती है कि मैं तुमसे लास्ट टाइम कह रही हूँ, आज के बाद मेरे मामलों में दखल अंदाजी मत करना। दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। तभी वहाँ पर रिपोर्टर्स आकर गुसाओ से पूछते हैं कि क्या आपने वो नेकलेस सिन मैडम के लिए ख़रीदा है, क्या आप दोनों शादी करने वाले हैं। गुसाओ बताता है कि सिन मेरी सिस्टर हैं, मेरे अंकल मिस्टर गू की रियल डॉटर। ये सुनकर सभी बहुत शॉक्ड होते हैं। जियाओ के तो होश ही उड़ जाते हैं। तभी गुसाओ को कोई कॉल आ जाता है और वो काम से वहाँ से निकल जाता है। तभी पीछे से यान आकर सिन से कहता है कि तुमने मुझसे अपनी रियल आइडेंटिटी क्यों छुपाई।
वो कहती है कि क्योंकि तुमने मुझे जानने की कभी कोशिश ही नहीं की और वहाँ से चली जाती है। जियाओ यान से कहती है कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए, अब सब कुछ ठीक हो चुका है। लेकिन यान मना कर देता है और कहता है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता। जियाओ कहती है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, तुमने मुझसे वादा किया था। लेकिन यान कुछ भी जवाब नहीं देता। तो जियाओ फिर से बेहोश होकर बीमारी की नौटंकी करने लग जाती है। तो यान को मजबूर होकर उसे शादी के लिए हाँ करना पड़ता है, जिसके बाद वो जियाओ को एक रेस्टोरेंट में डेट के लिए लेकर आता है। उन्हें वहाँ पर सीन एक लड़के के साथ दिख जाती है। वो लोग सिन के पास जाते हैं तो वो लड़का पूछता है कि ये कौन है, तो सिन कहती है कि ये लोग इंट्रोड्यूस करने के लायक नहीं है। यान उसे बताता है कि मैं सिन का एक्स हस्बैंड हूँ। तो वो लड़का कहता है कि मैं मिस्टर लू हूँ, सिन का मैच मेकिंग पार्टनर। जब वो हैंडशेक करते हैं तो यान उसका हाथ बहुत ही टाइट पकड़ लेता है। सिन कहती है कि अब तुम लोगों का हो चुका हो तो प्लीज़ यहाँ से चले जाओ। तभी जियाओ कहती है कि यान और मैं शादी करने वाले हैं, तुम ज़रूर आना। सिन कहती है कि ये बताओ कि तुम्हारा फ्यूनरल कब है, मैं ज़रूर आऊँगी। यान कहता है कि तुम कुछ ज़्यादा नहीं बोल रही हो। जियाओ कहती है इसे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारी डेट ख़राब कर दी इसीलिए तुम गुस्सा कर रही हो ना। सिन उसे चाटा लगा देती है और कहती है कि बेशरम लड़की, बस करो तुम्हारी नौटंकी, और मिस्टर लू के साथ वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में यान जियाओ की चोट देख रहा होता है, लेकिन जियाओ तो उसे किस करने लगती है, लेकिन यान इग्नोर कर देता है और कहता है कि तुम्हें जो चाहिए वो मैं नहीं दे सकता। जियाओ पूछती है कि क्या तुम सिन से प्यार करते हो। यान कहता है कि तुमने दस साल पहले मेरी जान बचाई थी, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन प्यार किसी से ज़बरदस्ती नहीं किया जा सकता। मैं तुम्हें कंपनी के शेयर्स और पैसे दे सकता हूँ। जियाओ कहती कि अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तो मैं मर जाऊँगी। यान ये बोलकर चले जाता है कि उम्मीद करता हूँ कि तुम मेरे डिसीजन की रिस्पेक्ट करोगी। नेक्स्ट सीन में यान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी होती है जहाँ पर वो अपनी कंपनी के फाइव परसेंट शेयर जियाओ के नाम करने की अनाउंसमेंट करता है। जियाओ पेपर पर साइन करने ही वाली होती है, लेकिन तभी वहाँ पर सिन आ जाती है। जियाओ उससे कहती है कि अब तुम यहाँ पर क्या करने आई हो, तुम्हें तो हमने इनवाइट भी नहीं किया था। सिन कहती है कि तुमने मुझे शादी में इनवाइट किया था ना, लेकिन लगता है अब नहीं हो पाएगी, मैं तुम्हारे लिए एक स्पेशल गिफ्ट लेकर आई हूँ। तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है जियाओ को अरेस्ट करने के लिए। जियाओ कहती है कि मैंने क्या किया है। एक्चुअल में पुलिस वालों को वो बंदे मिल गए थे जिन्हें सिन को उठाने के लिए जियाओ ने हायर किया था और उन बंदों ने जियाओ का नाम कबूल लिया था। जियाओ यान से कहती है कि ये मुझसे नफरत करती है ना, इसीलिए मुझे फंसा रही है। सिन कहती है कि मुझे पता था कि तुम इतनी आसानी से नहीं मानने वाली हो, इसलिए वो सबको रिकॉर्डिंग सुनाती है जिससे कि उसकी सारी पोल सबके सामने खुल जाती है। यहाँ तक कि यान को ये भी पता चल जाता है कि जियाओ कभी बीमार नहीं थी और ना ही उसे कभी ब्लड की ज़रूरत थी। लेकिन फिर भी जियाओ यान से कहती है कि मुझ पर यकीन करो, सिन झूठ बोल रही है। यान कहता है कि अब बस भी करो, आखिर तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला? अभी तक तुम मुझे बेवकूफ़ बनाती रही और मैं बेवकूफ़ बनता रहा। जियाओ कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, तो यान कहता है कि तुम्हारा प्यार तो काफ़ी डेंजरस निकला। पुलिस जियाओ को पकड़ कर ले जाती है और सिन भी वहाँ से जाने लगती है और सोच रही होती है कि वो कभी दोबारा यान का चेहरा नहीं देखेगी। नेक्स्ट सीन में हुआ यान के पास आती है और उसे कहती है कि प्लीज़ जियाओ को जेल से बाहर निकाल दो, लेकिन यान कहता है कि वो यही डिज़र्व करती है। तो हुआ कहती है कि भूलो मत कि दस साल पहले उसने तुम्हारी जान बचाई थी और तुम्हें बचाने के चक्कर में उसने अपने पेरेंट्स को भी खो दिया था। यान कहता है कि मैं कैसे भूल सकता हूँ, अभी तक मैं उसी का तो कर्ज उतारता आ रहा था।
लेकिन अब जो उसने किया है उससे हिसाब बराबर हो गया है। हुआ कहती कि अगर आपने उसे नहीं बचाया तो दस साल पहले वाला वीडियो मैं मीडिया को भेज दूंगी, फिर आप एक मजाक बनकर रह जाओगे। तो वो कहता है कि तुम उसकी हेल्प करने के लिए अपने ही भाई को धमकी दे रही हो। हुआ कहती है कि जियाओ को पहले से ही पता था कि आप उसकी हेल्प नहीं करोगे, इसलिए उसने पहले ही सारा इंतज़ाम कर लिया है। जिसके बाद यान सिन के पास जाता है और उसे कहता है कि मुझे तुमसे बात करनी है। सिन कहती है कि लेकिन मुझे नहीं करनी। यान उसे रोक कर कहता है कि प्लीज़ तुम जियाओ पे से केस वापस ले लो। सिन कहती है कि तुम्हें पता भी है कि तुम क्या बोल रहे हो। यान कहता है कि अगर तुम ऐसा करोगी तो बिज़नेस में मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा और अपनी कंपनी के वन थर्ड शेयर भी तुम्हारे नाम कर दूँगा। सिन उसे थप्पड़ मार देती है तो वो कहता है कि भूलो मत, तुम्हें इस सब की ज़रूरत है। सिन कहती है कि अगर वो बाहर आकर वापस से मुझे हर्ट करेगी तो क्या करोगे? यान कहता है कि मैं उस पर नज़र रखूँगा, दोबारा वो कभी ऐसा नहीं करेगी। सिन कहती है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर किस हद तक तुम मुझसे प्यार करते हो। उसने मेरे साथ इतना सब कुछ किया, फिर भी तुम उसके लिए मेरे सामने गिड़गिड़ा रहे हो। ये बोलकर वो जाने लगती है। यान उसे रोकता है, तभी वहाँ पर लू आ जाता है और कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड से दूर हटो। यान कहता है कि क्या गर्लफ्रेंड, क्या तुम लोग इतनी जल्दी रिलेशनशिप में आ गए? सिन भी गुस्से में हाँ बोल देती है। लू कहता है कि हमारी डेट ख़राब मत करो और सिन को कार में बिठाकर वहाँ से ले जाता है और यान तो बस देखता रह जाता है। रास्ते में सिन उससे कहती है कि तुम्हारी आंखें बहुत ही अच्छी हैं, मेरे एक डॉक्टर फ्रेंड से मिलती है। लू कहता है कि लेकिन मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं तो एक बिजनेसमैन हूँ। सिन उसे अपने साथ एक चैरिटी इवेंट में चलने के लिए कहती है। दोनों उस इवेंट में पहुँच जाते हैं जहाँ पर यान भी आया हुआ रहता है। लू को एक कॉल आती है तो वो अटेंड करने के लिए बाहर चले जाता है। तब यान सीन को एक कोने में खींच कर लाता है और उससे पूछता है कि तुम्हें डिवोर्स दिए हुए टाइम नहीं हुआ और एक नए बंदे को डेट करने लगी हो। सिन गुस्से में उसे चाटा मार देती है और कहती है कि मुझे दोबारा अपनी शकल मत दिखाना। वो कहता है कि तुम उस लू के लिए मुझे मार रही हो। सिन कहती है कि जब तुम अपनी mistress के लिए मेरे साथ इतना सब कुछ कर सकते हो तो मैं क्या तुम्हें एक चाटा नहीं मार सकती? यान कहता है कि तुम बात को बढ़ा रही हो। तो सिन कहती है कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुमने अपने ही हाथों से अपने दो बेबी को मार दिया। यान कहता है कि मैं भला ऐसा क्यों करूँगा। सिन उसे जियाओ का वीडियो दिखाती है जिसमें वो कन्फेस कर रही होती है कि उसने ही उनके दोनों बच्चों को मारा है। ये जानने के बाद यान के तो होश ही उड़ जाते हैं, उसे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। सिन उसे कहती है कि तुम ना तो एक अच्छे हस्बैंड बन पाए और ना ही एक अच्छे फादर बनकर अपने बच्चों को बचा पाए। तुमने कभी भी मेरी बात नहीं सुनी, वो जियाओ मुझे हमेशा ब्लेम करती रही और तुम उसकी ही बात मानते रहे। यान कहता है कि मुझे ये सब कुछ नहीं पता था, लेकिन अब मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। तो सिन कहती है कि अब ये सब करने का क्या फ़ायदा, मैंने तो अपने बच्चों को खो दिया है। यान कहता है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। तो सिन कहती है कि मुझे तुम्हारा सॉरी नहीं चाहिए, मैं चाहती हूँ कि तुम लाइफ टाइम गिल्ट में जियो। ये बोलकर वो जाने लगती है। फिर पलट कर पूछती है कि तुमने मुझसे कभी प्यार नहीं किया था ना, और फिर चली जाती है। उसके जाते ही यान के पास हुआ का कॉल आता है। वो पूछती है कि क्या आपने सिन से जाओ का केस वापस लेने की बात की? यान मना कर देता है। तो हुआ कहती है कि जाओ और उसे मनाओ। यान गुस्से से कहता है कि तुम उसे बाहर क्यों निकालना चाहती हो, क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी? मैं दुनिया का सबसे बेस्ट लॉयर हायर करूंगा ताकि जियाओ ज़िंदगी भर जेल में ही रहे।
हुआ कहती है कि वो मीडिया को आपकी वीडियो भेज देगी जिससे कि हमारी कंपनी की इमेज ख़राब हो जाएगी। यान कहता है कि उसे जो करना है करने दो, मुझे अब फ़र्क नहीं पड़ता। जिसके बाद वो घर आकर बेबी के कपड़े और झूला देखता है, जिसे देखकर वो याद करता है कि जब उसे पता चला था कि वो डैड बनने वाला है तो वो एडवांस में ही बच्चे के लिए झूला और कपड़े ले आया था और उसने बेबी की केयर करने के लिए बुक्स भी पढ़ना शुरू कर दिया था। प्रेजेंट में उसे सिन का कॉल आता है। वो कहती है कि प्लीज़ मेरी हेल्प करो, क्योंकि इधर लू सिन के साथ बदतमीज़ी कर रहा होता है और लू वही डॉक्टर होता है जो कि जियाओ के साथ था। लू सिन की फ़ोटो ले लेता है। तभी वहाँ पर यान आ जाता है और उसे एक चाटा लगाता है और कहता है कि तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई सिन को टच करने की। वो यान से कहता है कि मैं तुमसे सिर्फ सिन को ही नहीं बल्कि तुम्हारा तुमसे सब कुछ छीन लूँगा। सिन मौका देखकर उसको बॉटल से मार देती है, जिसके बाद यान उसे लेकर वहाँ से निकल जाता है। जिसके बाद लू किसी को कॉल करता है और जियाओ की बेल कराने के लिए कहता है। इधर यान सिन से एक चांस मांगता है तो सिन कहती है कि चाहे तुम कितनी बार भी पूछ लो, मेरा जवाब सेम ही रहेगा, अब हम दोनों कभी साथ नहीं हो सकते। यान सैड होकर उसके लिए कुछ खाने के लिए लेने चला जाता है। तभी वहाँ पर इतराते हुए जियाओ आ जाती है। सिन तो शॉक्ड हो जाती है और उससे पूछती है कि तुम बाहर कैसे आई। जियाओ कहती है कि मुझे यान ने ही बाहर निकाला है और कौन निकालेगा। सिन कहती है कि वो ऐसा नहीं कर सकता। जियाओ कहती है कि मैं उसके बेबी से प्रेग्नेंट हूँ तो भला वो मुझे क्यों नहीं बचाएगा। ये सुनकर सिन को यान पर बहुत गुस्सा आने लगता है और वो जियाओ से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या करने आई हो। जियाओ कहती है कि तुम यान से दूर रहना, बस यही वार्निंग देने आई थी, वरना मैं तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब कर दूँगी। ये बोलकर वो चली जाती है। जिसके बाद यान खाने का सामान लेकर आता है और उसे खिलाने लगता है और कहता है कि ये तुम्हारा फेवरेट है ना। सिन गुस्से से कहती है कि मुझे अकेला छोड़ दो और अपने गंदे हाथ मुझे मत लगाओ, तुम मेरी लाइफ से चले क्यों नहीं जाते हो। यान कहता है कि ये नहीं हो सकता, अब मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूँगा। सिन हंसने लग जाती है और कहती है कि तुम तो जियाओ से प्यार करते हो ना। यान कहता है कि तुम रेस्ट करो, कल बात करेंगे, और ये बोलकर वहाँ से चले जाता है। तभी जियाओ उसके पास आती है और कहती है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। यान उससे पूछता है कि तुम बाहर कैसे निकल आई। जियाओ कहती है कि तुम्हारे लॉयर ने मेरी बेल कराई और मैं प्रेग्नेंट हूँ। यान कहता है कि मैंने तो तुम्हें कभी टच भी नहीं किया, तो ये बेबी मेरा कैसे हो सकता है। जियाओ कहती है कि तुम भूल गए, एक दिन तुम ड्रंक होकर मेरे रूम में आए थे और हम दोनों ने नाइट स्पेंड कर ली थी। यान को भी याद आ जाता है। जियाओ कहती है कि चलो ना, अब हम साथ में हैप्पी फैमिली बनाएंगे। यान कहता है कि माना कि मैं तुम्हारे रूम में आया था ड्रंक होकर, लेकिन हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ था। लेकिन जियाओ तो उसके गले ही पड़ जाती है। तो यान कहता है कि ड्रामा करना बंद करो, वरना मैं तुम्हारी ज़िंदगी को नर्क से भी ज़्यादा बदतर बना दूंगा। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। तभी जियाओ किसी को कॉल करती है और सिन को रास्ते से हटाने का कहती है। तो वो आदमी जियाओ से पैसे मांगने लगता है। तो वो कहती है कि मैंने तुम्हें सिन का महंगा वाला ब्रेसलेट दिया तो था ना। एक्चुअल में हुआ ने वो ब्रेसलेट बेचा नहीं था बल्कि जियाओ को दे दिया था। सिन सॉरी होती है। तभी जियाओ का बंदा आकर उसे उठा लेता है। जियाओ कहती है कि अभी तक जिंदा कैसे है डैड, मैंने आपको क्या कहा था। एक्चुअल में वो बंदा जियाओ का डैड होता है। उसके डैड कहते हैं कि दस साल पहले मैंने जो दो बच्चों को किडनैप किया था वो यान और सिन थे। जियाओ तो शॉक्ड हो जाती है। तभी सिन को भी होश आ जाता है। इधर यान को उसके असिस्टेंट का कॉल आता है जो उसे बताता है कि सिन को किडनैप कर लिया गया है।
यान उसके असिस्टेंट को लोकेशन सेंड करने के लिए कहता है। लोकेशन मिलते ही वो जल्दी से वहाँ पर पहुँच जाता है और सिन को छुड़ाकर वहाँ से भागने वाला होता है, लेकिन जियाओ और उसके डैड उसे देख लेते हैं। जियाओ के डैड पूछते हैं कि क्या ये यान है, तो जियाओ कहती है कि हाँ। यान उनसे पूछता है कि तुम दोनों का क्या रिश्ता है। जियाओ कहती है कि ये मेरे डैड है, तो यान कहता है इसका मतलब तुम एक किडनैपर की बेटी हो जिसने दस साल पहले मुझे किडनैप किया था। जियाओ कहती है कि हाँ, और वो ये भी बता देती है कि दस साल पहले मैंने नहीं बल्कि सिन ने तुम्हें बचाया था। यान तो शॉक्ड हो जाता है। सिन कहती है कि तुम यान को यहाँ से जाने दो, तो जियाओ कहती है कि मैं किसी को भी नहीं जाने दूँगी। लेकिन यान मौका देखते ही सिन को वहाँ से भागने के लिए कहता है, लेकिन जियाओ देख लेती है और उसके पीछे चली जाती है और इधर उसके आदमी यान पर हमला कर देते हैं। इधर इनकी फ़ाइट चल रही होती है और उधर जियाओ सिन को मारकर उसे रोक लेती है। जियाओ उससे कहती है कि देखो तुम्हारा हस्बैंड कैसे तुम्हारे लिए मार खा रहा है। सिन कहती है कि तुम्हें शर्म नहीं आती, उसने तुम्हें इतनी अच्छी ज़िंदगी दी है, फिर भी तुम उसके साथ ऐसा क्यों कर रही हो। जियाओ कहती है कि अगर तुम यान की ज़िंदगी में नहीं आई होती तो मैं उससे शादी कर कर एक रिच खानदान की बहू बन जाती। सिन मौका देखकर जियाओ को पकड़ लेती है और जियाओ के डैड से कहती है कि यान को छोड़ दो, तो वो जियाओ को बचाने के लिए यान को छोड़ देते हैं। दोनों वहाँ से जा रहे होते हैं, तभी जियाओ कार ला रही होती है उनकी तरफ ठोकने के लिए, जो कि यान देख लेता है और सिन को साइड कर देता है, लेकिन उसे चोट लग जाती है। नेक्स्ट सीन में यान हॉस्पिटल में होता है और सिन को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था, तभी वहाँ पर हुआ भी आ जाती है और उसे ब्लेम करने लगती है, लेकिन सिन उसे कुछ नहीं कहती और बेहोश हो जाती है। जब सिन को होश आता है तो वो घर पर होती है, उसके सामने गुस्सा बैठा होता है, तो वो उससे पूछती है कि यान कैसा है। वो बताता है कि उसकी सर्जरी होना अभी बाकी है। सिन उससे मिलने जाने लगती है, तभी उसके डैड वहाँ पर आ जाते हैं और कहते हैं कि उससे मिलने जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, कल जो भी हुआ यान की वजह से ही हुआ था, वो तो मरने के ही लायक है। सिन कहती है कि लेकिन इस बार उसने मुझे बचाया है, लेकिन डैड कहते हैं कि मैं कुछ नहीं जानता, मैं तुम्हें अब उसके साथ और नहीं रहने दूंगा और जल्दी से ठीक होकर शादी की तैयारियां करो। सिन तो शॉक्ड हो जाती है कि किसकी शादी। गुस्सा उसे बताता है कि मिस्टर लू तुमसे शादी करना चाहता है। सिन कहती है कि मैं उससे शादी नहीं करने वाली, वो एक नंबर का घटिया इंसान है। लेकिन डैड उसे कहते हैं कि तुम्हें इस बार मेरी बात माननी ही होगी। सिन वहाँ से जाने लगती है, गुस्सा उसे रोकता है। तभी वहाँ पर नर्स आकर बताती है कि मिस्टर यान के सर्जरी के पेपर पर साइन करने हैं। सिन कहती है कि मैं जाती हूँ, लेकिन डैड गुस्सा उसे कहता है कि इसे घर से बाहर मत निकलने देना। सिन फिर बेहोश हो जाती है। थोड़ी देर बाद गुस्सा उसके रूम में आता है तो सिन उससे यान के बारे में पूछती है। गुस्सा उसे बताता है कि उसकी सर्जरी हो गई है। सिन कहती है कि बस मैं एक बार उससे मिलना चाहती हूँ, मैं बस उसे एक बार देखकर वापस आ जाऊँगी। गुस्सा कहता है कि लेकिन तुम्हारे डैड नहीं चाहते कि तुम उससे मिलो। सिन कहती है कि अगर वो मुझे नहीं बचाता तो आज मैं ज़िंदा नहीं होती। गुस्सा भी मान जाता है और उसे मिलने के लिए हाँ बोल देता है, लेकिन आधे घंटे में वापस आने के लिए कहता है। नेक्स्ट सीन में यान को जैसे ही होश आता है वो सिन को सामने देखकर बहुत खुश हो जाता है और कहता है कि मुझे तुम्हें ठीक देखकर तसल्ली मिल गई। सिन उससे कहती है कि हमारा डिवोर्स हो चुका है तो तुम्हें मेरे लिए इतना खतरा उठाने की क्या ज़रूरत थी। वो कहता है कि मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ़ें दी है, लेकिन एक बात सच है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। सिन कहती है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी बातों में आ जाऊँगी। यहाँ पर लू आ जाता है।
सिन उसे पहचान जाती है और उससे पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। लू कहता है कि मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपने प्यार में डालने आया हूँ और उसे इंजेक्शन लगा देता है। यान कहता है कि ये तुमने क्या किया। लू कहता है कि टेंशन मत लो, मैंने इसे कोई पॉइजन नहीं दिया है और वो यान को भी पैरालाइज कर देता है और उससे कहता है कि अब तुम पैरालाइज हो गए हो तो अब तुम सिन को क्या करोगे, अब तुम्हारी उम्र मेरी हो गई और उसे बाय बाय बोलकर वहाँ से चले जाता है और बेचारा यान कुछ भी नहीं कर पाता। नेक्स्ट सीन में सिन के डैड उसे बोल रहे होते हैं कि लू तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। सिन कहती है कि लेकिन मुझे तो ऐसा कुछ भी याद नहीं है। एक्चुअल में लू ने उसे जो इंजेक्शन दिया था उसकी वजह से उसकी टेम्प्रेरी याददाश्त जा चुकी थी। उसके डैड कहते हैं कि तुम इससे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और इससे शादी करने के लिए घर से भी भाग गई थी, क्योंकि मैं इस शादी के खिलाफ था, लेकिन अब मैं तुम दोनों की शादी बड़े ही धूमधाम से करवाऊंगा। नेक्स्ट सीन में लू सिन को अपने ग्रैंडपा से मिलवाने के लिए घर लेकर आता है, जहाँ पर यान भी होता है, क्योंकि एक्चुअल में लू यान का छोटा भाई है। लू कहता है कि भाई आप तो हॉस्पिटल में थे, आप इतनी जल्दी डिस्चार्ज होकर आ गए। यान कहता है कि तुम इसके साथ क्या कर रहे हो, तो लू कहता है कि ये मेरी उमन है तो मैं इसके साथ ही रहूँगा ना। यान गुस्से में उसका कॉलर पकड़ लेता है तो सिन उसे छुड़वाती है। यान कहता है कि तुम इस घटिया आदमी को प्रोटेक्ट कर रही हो, भूल गई हो क्या कि इसने तुम्हारे साथ क्या किया था। सिन कहती है कि तुम्हें क्या मतलब है कि हम दोनों के बीच में क्या चल रहा है। यान को तो और गुस्सा आता है और वो लू को मारने लगता है। तभी ग्रैंडपा वहाँ पर आकर उसे रोकते हैं। सिन यान को थप्पड़ मार देती है और कहती है कि मेरे लू से माफ़ी मांगो।
यान कहता है कि मैं माफ़ी तो मांग लूँगा, लेकिन छोटे भाई से पूछ लो कि क्या वो मेरी माफ़ी को एक्सेप्ट कर पाएगा। लेकिन लू को पता होता है कि यान ग्रैंडपा का फेवरेट पोता है, इसलिए वो कह देता है कि हम एक फैमिली है, इसलिए भाई को मुझसे माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिन कहती है कि लेकिन इसने तुम्हें मारा है ना। लू कहता है कि कोई बात नहीं और डिनर करने चले जाता है। नेक्स्ट सीन में सभी डिनर कर रहे होते हैं, जहाँ पर सीन के डैड शादी के लिए बात करने आ रहे होते हैं। लू एक्टिंग करने लग जाता है कि मेरे हाथ में दर्द हो रहा है और कहता है कि प्लीज़ सीन मुझे अपने हाथों से खिलाओ ना। यान को तो ये सब देखकर बहुत गुस्सा आ रहा था, इसलिए वो अपने रूम में चले जाता है। थोड़ी देर बाद यान सिन को अकेला देखकर उसके पास आता है, लेकिन सिन उसे देखकर वहाँ से जाने लगती है। यान उसका हाथ पकड़कर रोक लेता है और कहता है कि मैं एक महीने तक हॉस्पिटल में एडमिट था तो तुम मुझे देखने क्यों नहीं आई। सिन कहती है कि मैं भला तुमको क्यों देखने आऊँगी, मेरा तुमसे क्या रिश्ता है। यान पूछता है कि तुम भूल गई हो क्या, तो वो कहती है कि मुझे सिर्फ इतना पता है कि तुम लू के बड़े भाई हो। वो कहता है कि क्या तुम्हें इसके अलावा और कुछ भी याद नहीं, तो वो कहती है कि मेरी थोड़ी सी याददाश्त चली गई है, पर मुझे लगता है कि ज़रूर मैं तुमसे नफ़रत ही करती होंगी। यान कहता है कि क्या तुम मुझसे नफ़रत करती हो, तभी वहाँ पर लू आ जाता है। यान कहता है कि तुम इस घटिया आदमी को तो भूली नहीं हो और मुझे भूल गई हो। सिन कहती है कि क्योंकि ये मेरा प्यार है और तुम मेरे कुछ नहीं। यान कहता है कि लेकिन तुम्हारा प्यार मैं हूँ। सिन कहती है कि यह हो ही नहीं सकता, मेरे डैड ने बताया है कि लू ही मेरा प्यार है और तुम मुझसे दूर ही रहो। नेक्स्ट सीन में सिन के डैड ग्रैंडपा को बता रहे होते हैं कि शादी की डेट दो महीने के बाद निकली है, तब तक दोनों बच्चों को एक दूसरे को अच्छे से जानने का मौका मिल जाएगा। तभी वहाँ पर यान आकर कहता है कि मैं इस शादी के खिलाफ हूँ।
सिन के डैड कहता है कि तुम होते कौन हो अपनी राय बताने वाले। ये बोलकर वो जाने लगते हैं तो यान का असिस्टेंट उन्हें रोकता है, वो नहीं मानते तो बॉडीगार्ड्स उन्हें पकड़कर बाहर ले जाते हैं। सिन भी उनके पीछे जा रही होती है लेकिन यान उसे रोक लेता है। ग्रैंडपा यान की इस हरकत पर उसे बहुत डांटते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। लू कहता है कि सिन मुझसे प्यार करती है, तुम उसे कितना भी फोर्स करो वो तुम्हारे प्यार में नहीं पड़ने वाली। यान अपने असिस्टेंट को इशारा करता है तो उसका असिस्टेंट लू के पैर पर किक मारता है। यान कहता है कि तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हो गई मेरी वुमन से शादी करने के बारे में सोचने की। सिन कहती है कि मैं तुम्हारी वुमन नहीं हूँ। यान कहता है कि तुम्हारी याददाश्त चली गई है, तुम्हें याद नहीं है कि इसने तुम्हारा एडवांटेज उठाने की कोशिश की थी। सिन कहती है कि तो क्या हुआ, फिर भी मैं इसी से प्यार करती हूँ। ये सुनकर यान को तो बहुत गुस्सा आता है और अपने असिस्टेंट को बोलकर लू को बहुत पिटवाता है। सिन कहती है कि इसे छोड़ दो, तो यान कहता है कि अगर तुमने एक और शब्द कहा ना तो इसे मैं हज़ार गुना ज़्यादा दर्द दूंगा। लू कहता है कि चाहे तुम जितना मर्जी मुझे मार लो लेकिन सिन तुमसे कभी प्यार नहीं करेगी। यान कहता है कि मुझे इसके प्यार की ज़रूरत भी नहीं है, बस इसकी है, इसे हमेशा मेरे साथ ही रहना होगा। नेक्स्ट सीन में यान जैसे ही रूम में आता है सिन उसे चाटा मारने वाली थी लेकिन वो उसका हाथ पकड़ लेता है। सिन कहती है कि तुम मुझे जाने क्यों नहीं देते हो। यान कहता है कि मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा, तुम्हें ज़िंदगी भर मेरे साथ ही रहना होगा। तो सिन पूछती है कि तुम किस रिश्ते से मुझ पर इतना हक जता रहे हो। यान को याद आता है कि उनका तो डिवोर्स हो चुका है और कहता है कि हम लोग हस्बैंड वाइफ थे और मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ़ें दी हैं जिसके लिए मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर सकता, पर प्लीज़ मुझे एक मौका दे दो, हम फिर से साथ हो जाते हैं ना। सिन कहती है कि तुम खुद को समझते क्या हो, लू तुमसे कहीं ज़्यादा अच्छा और जेंटल पर्सन है और तुम तो क्रिपल भी हो, मैं भला तुमसे शादी क्यों करूँगी। यान कहता है कि तुम्हें पता भी है कि मेरा पैर किसकी वजह से ख़राब हुआ है। सिन कहती है कि मुझे ये जानने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, क्रिपल तो क्रिपल ही रहेगा ना। ये सुनकर यान को गुस्सा आता है और उसे ज़बरदस्ती किस करने की कोशिश करता है लेकिन सिन उसे रोकती है और कहती है कि मैं सिर्फ लू से प्यार करती हूँ। ये सुनकर यान रुक जाता है और सोचता है कि तुम मुझे भूल कैसे सकती हो। नेक्स्ट सीन में असिस्टेंट यान को बताता है कि मिस सिन विंडो से भाग गई हैं। यान उसे कहता है कि उस पर नज़र रखो। नेक्स्ट सीन में लू यान से कहता है कि मुझे हुआ ग्रुप का हायर बनना है। यान कहता है कि शायद तुम लास्ट टाइम की पिटाई भूल गए हो, तो वो कहता है कि मैंने तुमसे सिन को तो ले ही लिया है तो कंपनी को भी ले ही लूँगा। यान कहता है कि मेरे पास फालतू टाइम नहीं है तुम्हारी बकवास सुनने के लिए। लू कहता है कि सोचो अगर मैं सिन को किसी अकेली जगह पर ले जाऊँ तो फिर उसके साथ क्या होगा, ये तो मैं खुद भी नहीं जानता। यान गुस्से से कहता है कि क्या तुम्हें मरने का शौक चढ़ा है। लू कहता है कि अगर तुम मुझे प्यार से मेरी चीज़ नहीं दोगे तो मुझे लेनी आती है और वैसे भी ग्रैंडपा चाहते हैं कि हुआ ग्रुप को मैं संभालूं, अब कंपनी को तुम्हारे जैसे क्रिपल की ज़रूरत नहीं है। तो यान कहता है कि ठीक है, हुआ ग्रुप मैं तुम्हें दे दूंगा लेकिन तुम्हें सिन को मेरे प्यार में डालना होगा ताकि वो मेरे पास वापस आ जाए। लू मान जाता है। नेक्स्ट सीन में लू सिन को क्लब के रूम में जाने के लिए कहता है कि मेरा कुछ सामान वहाँ पर रह गया है तो क्या तुम ला दोगी।
जब सिन वहाँ पर जाती है तो उसे दो लड़के मिलते हैं जो उसके साथ बदतमीज़ी करने लगते हैं और उसमें से एक तो उसका वीडियो भी बना रहा होता है और वो यान को सेंड कर देता है। यान वो वीडियो देखकर सिन को बचाने के लिए जल्दी से भागते हुए आता है और उस बंदे को एक घुसा मारता है। सिन बेहोशी में भी लू का ही नाम ले रही थी कि तुम मुझे बचाने आ गए ना। ये सुनकर यान को तो बहुत गुस्सा आता है कि ये अभी तक लू को भूली नहीं है। सिन को जब होश आता है तब वो घर पर रहती है। लू उससे कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने अगर तुम्हें नहीं भेजा होता तो ये सब नहीं होता, लेकिन मैंने उन बंदों को पीट कर सबक सिखा दिया है। तो सिन कहती है कि लेकिन मैंने तो वहाँ पर यान को देखा था। लू कहता है कि तुम कितनी सिली हो, मैंने तुम्हें बचाया है। यान भी ये सब सुन लेता है। लू कहता है कि वो तो क्रिपल्ड है, सही से चल भी नहीं सकता, तो तुम्हें कैसे बचा सकता है। सिन कहती है कि बोल तो तुम सही रहे हो, वो तो क्रिपल्ड है। ये सुनकर यान का तो दिल ही टूट जाता है। लू कहता है कि ग्रैंडपा ने मुझे कंपनी का हायर बना दिया है ना, इसलिए मेरा बड़ा भाई मुझसे नफरत करने लगा है और यहाँ तक कि तुम्हें भी मुझसे छीनना चाहता है। सिन पूछती है कि क्या वो सच में इतना बेकार है, तो लू हाँ बोल देता है। यान को तो गुस्सा आ रहा था, उसके भाई ने उसकी कंपनी भी ले ली और उसके प्यार को भी, मतलब कि लू ने उसका प्रॉमिस तोड़ दिया था। सिन लू को थैंक यू बोलती है उसकी हेल्प करने के लिए और लू मन ही मन मुस्कुरा रहा होता है। असिस्टेंट यान से कहता है कि बॉस देखो ना, आपका भाई कैसे मैं सिन को बेवकूफ़ बना रहा है, कहो तो उसकी टांगें तोड़कर उसकी अकल ठिकाने ला देता हूँ। यान कहता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यान को लग रहा था कि अब वो सिन को कितना भी समझाने की कोशिश कर ले लेकिन सिन उस पर भरोसा नहीं करने वाली, इसलिए वो वहाँ से चले जाता है। नेक्स्ट सीन में सिन की ड्रेस पर जूस गिर गया था, इसलिए लू उसे साफ़ कर रहा होता है। तो सिन कहती है कि रहने दो, अब हो गया है। जिसके बाद लू वॉशरूम चले जाता है। उसके जाते ही सिन फ़ोन का कैमरा ऑन करके विंडो के पास छुपा देती है। जब लू आता है तो सिन उससे कहती है कि मुझे अब जाना चाहिए, बहुत देर हो चुकी है। लू कहता है कि आज रात यहीं रुक जाओ ना। सिन कहती है कि मेरे डैड नीचे वेट कर रहे हैं। लू कहता है कि तुम डर गई ना, मैं तुम्हारे साथ कुछ कर दूंगा जैसे लास्ट टाइम करने वाला था। सिन कहती है कि क्या कह रहे हो, तो लू कहता है कि नाटक करना बंद करो, मुझे पता है कि तुम्हें सब कुछ याद आ गया है। तो सिन कहती है कि लास्ट टाइम की तरह तुम फिर से मेरे साथ बदतमीज़ी करने वाले हो। तो लू कहता है कि उसमें मज़ा नहीं आएगा, कुछ नया ट्राई करते हैं। ये सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा था। सिन कहती है कि तुम्हें यहाँ से जो भी चाहिए था तुमने सब कुछ ले लिया है, तो फिर भी उसके पीछे क्यों पड़े हो। तो लू कहता है कि तुम बड़ा उसकी साइड ले रही हो, तुम भूल गई क्या कि उसने तुम्हारे साथ क्या किया है। सिन कहती है कि इससे तुम्हें क्या, तुम उसके स्टेप ब्रदर हो ना, इसीलिए इतनी नफरत करते हो उससे। लू कहता है कि हाँ, उसे भी तो पता चले कि जब कुछ नहीं होता तो कैसा लगता है। सिन उसे मार के भागने लगती है, लेकिन उसे रास्ते में ही लू का कॉल आ जाता है और वो कहता है कि अगर तुम नहीं चाहती कि तुम्हारे डैड को कुछ हो तो अपना मुंह बंद रखना, और पाँच दिन बाद हमारी शादी है तो अब हमारी मुलाकात वहीं पर होगी। ये बोलकर वो फ़ोन कट कर देता है। पाँच दिन बाद यान सिन से पूछता है कि क्या तुम सच में ये शादी कर रही हो।
सिन कहती है कि तुम्हारे जैसे क्रिपल से शादी करने से अच्छा है कि मैं उससे कर लूँ। यान कहता है कि मैंने डॉक्टर से कंसल्ट किया है, मैं ठीक हो सकता हूँ, इसी के इलाज के लिए मैं अब्रॉड जा रहा हूँ, तुम भी मेरे साथ चलो ना। सिन मना कर देती है और कहती है कि शादी में ज़रूर आना, मैं तुम्हें दिखाना चाहती हूँ कि मैं कितना खुश हूँ लू के साथ। यान कहता है कि ठीक है, तुम जो चाहोगी वही करूँगा। लू और सिन उस स्टेज पर पहुंचते हैं जहाँ पर लू से पूछा जाता है कि क्या तुम सिन को अपनी वाइफ के रूप में एक्सेप्ट करते हो, तो वो हाँ बोल देता है और कहता है कि मेरे पास बड़े भाई के लिए एक तोहफा है। ये बोलकर वो स्क्रीन पर वीडियो चलवाता है। वो वीडियो देखकर सभी को गुस्सा आने लगता है क्योंकि वो वही वीडियो था जो सिन ने चुपके से रिकॉर्ड किया था जिसमें वो उसे परेशान कर रहा था। ग्रैंडपा लू को डांटते हैं कि ये क्या Drama मचा रखा है, बंद करो इसे। लू कहता है कि ये तोहफा है बड़े भाई के लिए, उसे तो पसंद आना चाहिए ना। हुआ भी कहती है कि क्या तुम पागल हो गए हो भाई। लू तो हंसने लग जाता है और जब वो वीडियो देखता है तो शॉक्ड हो जाता है क्योंकि उसने तो कोई और ही वीडियो चलवाया था। सिन कहती है कि मैंने वीडियो चेंज कर दिया था, तो लू कहता है कि तुम उस क्रिपल के लिए मुझसे पंगा ले रही हो। लू कहता है कि अब मुझे समझ आया कि तुम यहाँ से नफरत नहीं करती हो। सिन कहती है कि जियाओ को पुलिस ने पकड़ लिया है और उसने तुम्हारा नाम बता दिया है, मेरी किडनैपिंग के पीछे तुम भी थे, पुलिस यहाँ पर आती ही होगी। ये सुनकर लू वहाँ से भागने लग जाता है, लेकिन गुसाओ के गार्ड्स उसे पकड़कर पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। जिसके बाद सिन एक रोज़ लेकर यान के पास आती है और उससे कहती है कि क्या तुम मुझसे फिर से शादी करना चाहते हो। वो कहता है कि हाँ, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास रिंग नहीं है, इसलिए लेकर आता हूँ। सिन उसे रोकती है कि उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। यान उसे अपनी बाहों में उठाता है और दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं और इसी के साथ इस Drama की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। आपको ये Drama कैसा लगा comment बॉक्स में बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। Thanks for watching.